Hello friend, welcome to my channel letsleranzoology. दोस्तों आपका स्वागत है अपने चैनल letsleranzoology पे, जहां पर आपको हम सॉल्व कराते हैं प्रीवियस ईयर के आए हुए क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन बायोलॉजी के। आइए आज उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए ले चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 61 पे। इससे पहले हम आपको सॉल्व करवा चुके हैं 60 क्वेश्चन। आइए आज देखते हैं क्वेश्चन नंबर 61। और क्वेश्चन नंबर 61 में क्या दिखाई दे रहा है आपको स्क्रीन पे? साइटोजेनेटिक मैपिंग। साइटोजेनेटिक मैपिंग क्या होती है, इसके इसमें आपको बताना है साइटोजेनेटिक मैपिंग में क्या होता है, इसको देख लेंगे। Requires that the gene have been cloned if in situ hybridization is to be used. इसमें कहाँ पे ये यूज की जाती है? Required that the gene, require that the gene have been cloned, ये वहाँ पे यूज की जाती है जहाँ पे क्या होता है, जीन होते हैं उनके क्लोन, मतलब उनका क्या है, क्लोनिंग की जाती है। ये कैसे की जाती है? In situ hybridization is to be use, in situ hybridization का यूज करके की जाती है, वहाँ पे साइटोजेनेटिक मैपिंग होती है। ठीक है, इसे क्या कहते हैं, इस जो प्रोसेस होती है क्लोनिंग की, इसे हम क्या कहेंगे, साइटोजेनेटिक मैपिंग होगी। यही इसका सही आंसर हो जाएगा। और भी क्वेश्चन देख लेते हैं, आंसर इसके देख लेते हैं। Is the high resolution method of gene localization, ये नहीं होगा। ठीक है, can be use to determine relative order of genes located very close to each other, ये भी नहीं होगा। और इसका चौथा ऑल ऑफ एबव, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि क्या हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट में क्या दे रखा है, requires that the that the gene have been cloned if in situ hybridization is to be use. जहाँ पे इन सीटू हाइब्रिडाइजेशन यूज किया जाता है वहाँ पे क्या, वहाँ पे क्या होती है, साइटोजेनेटिक मैपिंग होती है, यानी कि हाइब्रिडाइजेशन की जो प्रोसेस है उसी को हम क्या कह सकते हैं, वहाँ पे साइटोजेनेटिक मैपिंग की जाती है, यानी कि पता लगाया जाता है जीन्स का कि कौन से जीन क्लोन है। ये हो गया इसका सही आंसर क्या हो गया दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो 62, which of the following questions could be easily answered by fish. निम्न में से कौन से प्रश्न का उत्तर मछली द्वारा आसानी से दिया जा सकता है? तो आइए इसके चार आंसर देखते हैं और चारों आंसर को देख लेंगे। How often does recombination occurs between the ebony and sepia, ये हो गया। दूसरा हो गया, in a family affected with Becker muscular dystrophy is the mutation due to the deletion of entire gene, ये हो गया दूसरा। तीसरा देखते हैं, How large a piece of DNA would you need to clone in order to clone the group of human globin genes from chromosomes? ये हो गया नन ऑफ एबव, ये हो सकता है। तो आइए देखते हैं इसका जो आंसर होगा, which of the following questions could be easily answered by fish. मतलब फिश बताया गया निम्न में से कौन से प्रश्न का उत्तर मछली द्वारा आसानी से दिया जा सकता है। तो इसमें देख लेंगे, जैसे दूसरा आंसर इसका है, दूसरे में क्या दे रखा, in a particular family affected with Becker muscular dystrophy is the mutation due to a deletion of entire gene. मतलब बेकार पेशीय डिस्ट्रॉफी से प्रभावित एक विशेष वंश में उत्परिवर्तन संपूर्ण जीन में विलोप से है। तो ये किसमें, ये फिशेस में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा इसका। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख रखा है यहाँ पे, what was the arrangement of marker in the original parents strains. तो ओरिजिनल पेरेंट्स स्ट्रेन जो क्लोनिंग का ये पोर्शन है, इसका जो है सिचुएशन दे रखी होती है। सिचुएशन देने के बाद में यहाँ सिचुएशन बहुत बड़ी होने के कारण हमने इसको नहीं दिया है, तो यहाँ पे डायरेक्टली इसका हम आंसर देख लेंगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा। पहला इसमें दे रखा है आंसर नंबर ए में क्या है, 500 बी पी, बी पे दे रखा है 4300 B P and thirty three, thirty three hundred fifty B P, और इसका जो है बी दे रखा है ट्वेंटी टू हंड्रेड नहीं twenty three hundred oblique two hundred B P. तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा, ये क्वेश्चन जीन क्लोनिंग से है, तो इसको डिटेल में आपके साथ फिर से डिस्क्राइब करेंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the genetic markers is most likely to be highly polymorphic. Bracket में दे रखा हैव मैनी डिफरेंट एलील्स। इनमें से कौन अनुवांशिक चिन्हक अत्यंत बहुरूपी होने की अधिकतम संभावना है। तो आपको इसमें बताना है इसमें क्या आंसर होगा, N R F L P ये हो सकता है, एन माइक्रो सैटेलाइट ये हो सकता है, एन एस एन पी ये हो सकता है, all of these are equally polymorphic, तो ये हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर दोस्तों हम बात करेंगे, इसको सही आंसर क्या हो जाएगा, ए माइक्रो सैटेलाइट। इसका सही आंसर क्या होगा, ए माइक्रो सैटेलाइट दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कौन सा आनुवांशिक चिन्हक अत्यंत बहुत बहुरूपी होने की अधिकतम संभावना किसकी होती है, माइक्रो सैटेलाइट की होती है। ये भी जेनेटिक इंजीनियरिंग का पार्ट है, तो ये भी क्वेश्चन जेनेटिक इंजीनियरिंग है। इन दोनों क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 63 और क्वेश्चन नंबर 64 को एक बार हम फिर से डिस्क्राइब करेंगे पूरी सिचुएशन के साथ में। तो दोस्तों आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है क्वेश्चन नंबर 65। और क्वेश्चन नंबर 65 की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे दे रखा है Mendel's hybridization use, use of two plants. तो बताया गया मेंडल के संकरण योजना दो पौधों का उपयोग करने की थी जो होते हैं, कैसे होते हैं वो बताना। मतलब मेंडल ने जो अपने एक्सपेरिमेंट किए थे उनमें दो पौधों को उपयोग किया था, कैसे होते थे वो, differing in a pair of contrast, differing in pair of contrasting character, contrasting, contrasting character ये हो जाएगा दोस्तों। दूसरा क्या दे रखा है, differing, differing in two pairs of contrasting characters, ये हो सकता है differing in many pairs of contrasting characters, या हो सकता है डिफरे, differing in three pair of contrasting character. तो यहाँ पे मेंडल के संकरण योजना दो पौधों का उपयोग करने की थी जो होते हैं, वो कैसे होते हैं, डिफर होते हैं in two pair of contrasting character. तो इसका जो स-, दो पेयर है, दो कोई मतलब जैसे कि हमने दो पेयर की बात करें तो यहाँ पे दो पेयर क्या हो जाएंगे, तो जैसे कि कोई पौधा है तो पौधे के एक टालनेस की बात कर लेंगे और दूसरा क्या कर लेंगे, ड्वार्फनेस की। तो two pair of contrasting character ले लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा differing in two pair character. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, नहीं दोस्तों इसका क्वेश्चन नंबर ए होगा, differing in pair of contrasting character. हाँ दोस्तों इसका जो डिफरिंग इन पेयर, पेयर मतलब दो पेयर अलग अलग होते होंगे, थोड़ा इसको हम डिस्क्राइब कर लेते हैं आपके साथ, इसमें देख लेते हैं क्या है। जैसे कि हमने टॉलनेस के लिए जो हम लेंगे, टॉल के लिए जो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, टॉल के लिए क्या लेते हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी, और दूसरा ड्वार्फ के लिए क्या लेते हैं, ड्वार्फ के लिए स्मॉल टी और स्मॉल टी का यूज करते हैं। तो करेक्टर तो यहाँ पे एक है लेकिन इनकी पेयरिंग अलग अलग है, यानी कि differing in pairing of contrasting character, मतलब एक जोड़ी में विरोधी विशिष्ट भिन्न है। मतलब क्या हुआ, अगर एक देखो एक, एक मेन कैरेक्टर से यहाँ पे क्या हाइट, हाइट में क्या होगा कि तो प्लांट क्या होता, होता है ड्वार्फ होता है या फिर लॉन्ग होता है, तो एक ये कैरेक्टर है, लेकिन दोनों क्या है एक दूसरे का अपोजिट, यानी कि दो डिफरेंट चीज़ें हैं। यहाँ पे एक ड्वार्फनेस के लिए क्या लेते हैं एलील्स, हम क्या लेते हैं ड्वार्फनेस के लिए स्मॉल टी स्मॉल टी, और टॉलनेस के लिए क्या लेते हैं कैपिटल टी कैपिटल टी। तो ये क्वेश्चन घुमा करके इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये इसका आंसर क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा, differing in pair of contrasting character. तो ये हो गया इसका सही आंसर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 66, क्वेश्चन नंबर 66 की बात करें तो यहाँ पे क्या दे रखा है, gene transfer in bacteria By transformation has the following characteristics. बताया गया जीन ट्रांसफ़र किए जाते हैं बैक्टीरिया में by transformation has the following characters. उसमें मतलब कुछ जो भी जीन्स ट्रांसफ़र किए जाते हैं, ये जेनेटिक इंजीनियरिंग का पार्ट है, वहाँ से पूछा गया कोई भी जीन्स अगर डिज़ायर जीन होगा जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज करके वो एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में ट्रांसफ़र किया जाता है, वो बात यहाँ पे की गई है। तो यहाँ पे देख लेंगे, a majority of the donor gene are transferred, मतलब बताया गया अधिकांश दाता जीन स्थानांतरित किए जाते हैं, ये हो सकता है। या फिर दूसरा इट इन्वॉल्व्स ए प्लाज्मिड, यानी कि ट्रांसफ़र करने के लिए प्लाज्मिड की ज़रूरत पड़ती है। या फिर it depends on the phage infection of the recipient, ये हो सक रिसिपिएंट सेल्स ये हो सकता है, यानी कि पाने वाली कोशिका के फेज संक्रमण पर निर्भर करता है, ये बात एकदम गलत है, ठीक है। It can be carried out using free DNA extracted from the donor, ये भी बात एकदम गलत है। और पहला पॉइंट देख लेंगे, a majority of donor gene are transfer, मतलब अधिक मात्रा में डोनर, डोनर जीन ट्रांसफर किया जाता है, ये भी बात गलत है। तो अगर बात करें क्वेश्चन नंबर जो है 66 का आंसर नंबर जो बी है, इट इन्वॉल्व्स ए प्लाज्मिड, जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा है होता है तो वहाँ पे प्लाज्मिड एज अ वेक्टर के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, it involves a plasmid transformation, कोई जी कोई भी डिज़ायर जीन होगी एक जो इंडिविजुअल होगा वहाँ से ट्रांसफ़र करने के लिए उसको उसकी हेल्प लेनी पड़ती है, किसकी, प्लाज्मिड की हेल्प लेनी करती है, लेनी पड़ती है दोस्तों। तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 67 दे रखा है, 67 में दे रखा है any process that result in the integration of new combination of gene together in a single cell is. तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 66, 67 जो हमारा दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 67 की अगर हम बात करें तो इसमें क्या दे रखा है, इसका सही आंसर की बात करेंगे यहाँ पे, तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो सकता है या फ्यूजन हो सकता है या जेनेटिक फ्यूजन हो सकता है या फिर एलीलो टाइपिंग हो सकती है, एलीलो टाइपिंग हो जाएगी। तो इसके सही आंसर की अगर हम बात करेंगे, एक प्रक्रिया जिसका नतीजा है जीन्स के नए संयोग का एकल कोशिका में समाकलन और वह है, तो उसे हम क्या कहते हैं, एक कोशिका के अंदर कोई दो जीन ला करके डाल दीजिए, उसे क्या कहते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। इसका क्या आंसर, रिकॉम्बिनेशन इसका हो जाएगा आंसर दोस्तों। इसका क्या हो जाएगा, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, यानी कि क्वेश्चन नंबर 67 का आंसर नंबर 1 हो जाएगा। तो रिकॉम्बिनेशन थोड़ा हम समझाने की कोशिश करते हैं आपको, जो रिकॉम्बिनेशन क्या होता है, मान लेते हैं हमें कोई डिज़ायर जीन है, डिज़ायर जीन का मतलब होता है अच्छे जीन किसी भी इंडिविजुअल से निकालने होंगे और निकालने के बाद दो इंडिविजुअल ले ले, मतलब एक इंडिविजुअल होगा जहाँ से जीन लिए जाएंगे तो उसे हम क्या कहेंगे, डोनर कहेंगे। मान लेते हैं ये हमारी सेल है, सेल के अंदर से हमें जीन निकालना है, तो ये सेल हमारी क्या हो जाएगी, डोनर हो जाएगी, डोनर सेल हो जाएगी। और ऐसी एक सेल जिसमें ये जीन हमें डालना है, अच्छी क्वालिटी का जीन हमें इसमें डालना है, तो रिसिपिएंट हो जाएगा। तो यहाँ से इसका डीएनए निकाल लेंगे, निकालने के बाद क्या करेंगे, इसके जो डिज़ायर जीन अच्छे जीन हैं उनको निकालेंगे और इसका डीएनए जो निकालेंगे और दोनों को डीएनए को जब यहाँ पे मिला करके डाल देंगे तो जो ये डीएनए हमारा बनेगा तो ये डीएनए हमारा क्या हो जाएगा, रिकॉम्बिनेट रिकॉम्बिनेंट डीएनए हो जाएगा। और ये इसे इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर वन हो जाएगा दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो दे रखा है, common lymphomas, lymphomas in paediatric age. Paediatric age मतलब बच्चों की उम्र में सामान्य लसिका मांसार्बुद है। मतलब आपको बताना है ये क्या होता है, ये एक टाइप का कह सकते हो मांसार्बुद का मतलब होता है कैंसर होता है। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन नंबर 68 की अगर हम बात करेंगे तो इसका जो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा देख लेंगे। तो एनाप्लास्टिक लार्ज सेल लिम्फोमा ये हो सकता है, या फिर बर्किट्स लिम्फोमा हो सकता है, या फिर फॉलिकुलर लिम्फोमा हो सकता है, तो या फिर diffuse large beta cells lymphoma हो सकता है। तो इसका जो फैसिकुलर लिम्फोमा होगा, फैसिकुलर लिम्फोमा जो होता है ये, ये हो जाएगा इसका सही आंसर दोस्तों। तो फैसिकुलर लिम्फोमा हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर सी नंबर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 69 हमारा दे रखा है myoepithelial carcinoma is immune reactive for. तो ये बताना है जो ये आपका एक प्रकार की कह सकती हो मायोएपिथेलियल कर्कट रोग या इन इसके लिए प्रतिरक्षित प्रतिक्रियाशील है। तो ये माउथ में जो ग्लैंड पाई जाती हैं वो वहाँ का ये वहाँ की ये डिसीज़ है। तो ये कह सकते हो लाल ग्रंथियों में पैरोटिड ग्रंथियों में सूजन से होता है। लाल ग्रंथियों में जो पैरोटिड ग्लैंड होती है उसमें सूजन की वजह की वजह से ये क्या है, इसके लिए काइटोक्रेटिक क्रेटिन काइटोक्रेटिन और एस हंड्रेड या फिर काल काल्पोनिन ये सब रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अगर हम कहें काल्पोनिन या फिर साइटोक्रेटिन और एस हंड्रेड तो इसका सही आंसर जो हमारा क्या हो जाएगा, इसका होगा तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर। ये आपको ये तीनों चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं, यानी कि साइटोक्रेटिन है, एस हंड्रेड एंड काल्पोनिन, ये तीनों मिल जाते हैं यहाँ पे सी नंबर पे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी दे रखा है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की बात कर लेंगे, which of the following is associated with बर्किट लिम्फोमा। तो बताया गया निम्न में से किसका बर्किट के लसिका मांसार्बुद से संबंध है, तो आपको बताना है। तो इसका सही आंसर दोस्तों दिखाई दे रहा है ई ई बी वी। ई बी वी का फुल, फुल फॉर्म क्या होता है, दे रखा है एपस्टीन बार वायरस। एपस्टीन बार वायरस क्या हो जाएगा, एपस्टीन बार वायरस। तो इसका ये वायरस जिम्मेदार होता है। तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। दोस्तों ये कुछ थे आज के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों अब अगले वीडियो में हम आपके साथ इसके आगे के क्वेश्चन लेकर आइए, तब तक अपने चैनल पर बने रहिए दोस्तों। और जो वीडियो आपको ऑलरेडी इस चैनल पे मिल रहे हैं उनको वॉच करते रहिए, और जो दोस्त हमारे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस पे आपके साथ शेयर करते हैं प्रीवियस ईयर के आए हुए क्वेश्चन, और इससे होगा क्या, आपका फ़ायदा तो होगा ही, साथ में आपको पता भी चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पेपर में आते हैं। थैंक यू दोस्तों।